આગામી દિવસોમાં બનશે semiconductor hub. અઠ્યાવીસ જુલાઈએ ગાંધીનગરમાં યોજાશે આંતરરાષ્ટ્રીય સેમિક્રોન સેમિનાર. PM મોદી કરશે સેમિનારનું ઉદ્ઘાટન. ઉદ્ઘાટન પહેલા કેન્દ્રીય પ્રધાન રાજીવ ચંદ્રશેખરની TV9 સાથે ખાસ વાતચીત. તેમણે જણાવ્યું કે દેશના તમામ રાજ્યો કરતા ગુજરાતમાં વધુ તક છે. પીએમનું સ્વપ્ન સાકાર થવા જઈ રહ્યું છે.
દેશને સેમિકન્ડક્ટરનું હબ બનાવવાનું વડાપ્રધાનનું સ્વપ્ન છે અને ફરી એકવાર ગુજરાતમાં તે સાકાર થવા જઈ રહ્યું છે. મહત્વપૂર્ણ સેમિનાર યોજાવા જઈ રહ્યો છે કે જેને ખુદ વડાપ્રધાન inaugurate કરાવવાના છે. સમગ્ર મુદ્દે વાત કરવા માટે આપણી સાથે કેન્દ્રીય પ્રધાન રાજીવ ચંદ્રશેખરજી ઉપસ્થિત છે. સર, जो PM का ड्रीम है कि देश को semiconductor hub बनाया जाए, गुजरात को ही उसमें चॉइस किया गया है, किस तरह से PM के विज़न को देखते हैं? क्योंकि आपने जिस तरह से बोला कि पंद्रह महीने का ये वर्क है, काफ़ी एफर्ट लगाए गए हैं। जब यूएस में PM गए तब भी उन्होंने इस पर बहुत ही जोर दिया था, किस तरह से देखते हैं?
नहीं, देखिए, ये जो हुआ है पंद्रह महीने में और वो जो हुआ है गुजरात में, ये तो मैं मानता हूँ एक अनप्रेसिडेंटेड सा इवेंट है, अनप्रेसिडेंटेड सा माइलस्टोन है, क्योंकि सत्तर साल से हम देश का जो नैरेटिव था semiconductor के बारे में, वो नैरेटिव था, अंग्रेजी में एक फ्रेज है मिस्ड बस, मिस्ड अपॉर्चुनिटीज। पहली बार प्रधानमंत्री मोदी जी के विजन के कारण उन्होंने 76,000 करोड़ के फंड अवेलेबल किए और गुजरात सरकार का जो एक प्रोएक्टिव अप्रोच के कारण गुजरात आज देश के पहले स्टेट हैं जहां पर इतना बड़ा एक इन्वेस्टमेंट और इतना बड़ा सोफिस्टिकेटेड प्लांट बनने वाला है मेमोरीज के कैटेगरी में, माइक्रॉन का प्लांट। तो आप अगर मुझे आज पूछेंगे, मैं यही कहूँगा कि मैं 30 साल से टेक्नोलॉजी की दुनिया से जुड़ा हूँ और ऐसे कभी मैं ऐसा मौका या ऐसा माहौल, ऐसा एक एक्साइटिंग माहौल, एक माहौल ऑफ कॉन्फिडेंस एंड प्रॉमिस मैंने कभी महसूस नहीं किया। और मुझे बहुत खुशी है कि गुजरात इसका एक तरह से पायनियरिंग स्टेट है, आगे है और इस एफर्ट में प्रधानमंत्री मोदी जी के विजन के में के एफर्ट में कि भारत एक सेमिकॉन नेशन बने। तो आ, मैं बहुत खुश हूँ कि यहाँ पर चार पाँच साल, चार पाँच महीने पहले यहाँ पे फ्यूचर डिज़ाइन या स्टार्टअप्स के लिए पहला कॉन्फ्रेंस यहाँ पे हुआ था गांधीनगर में, और मैं बहुत खुश हूँ कि आज Semicon India का सेकंड ग्लोबल इवेंट गांधीनगर में हो रहा है और यहाँ पे एक बहुत बड़ा एग्जीबिशन हमने आज inaugurate किया है कि ताकि स्टूडेंट्स, प्रोफेसर्स और एकेडमिक कम्युनिटी के जो लोग हैं आकर यहाँ पे सीखे, महसूस करें कि देश कौन, कौन से रास्ते पे चल रहा है।
सर, एक दो सवाल हैं। इंडस्ट्री में कितना बूस्टअप आप देखते हैं, और जिस तरह से आपने बोला कि इलेक्ट्रॉनिक में ड्रॉप आउट काफ़ी शुरू हो गया था, अब अगर इंक्रीज हुआ है तो वो स्टेबल रहेगा, आगे बढ़ेगा, किस तरह के?
नहीं नहीं, मैं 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 मानता हूं कि हार्डवेयर के दुनिया में हम सॉफ्टवेयर के दुनिया में काफ़ी आगे बढ़ चुके हैं, चुके थे।
हार्डवेयर के दुनिया में चाइना जैसा देश काफ़ी आगे बढ़ चुके थे। 30 साल में उन्होंने, मैं कहता हूं हमेशा बाहर जाकर कि 30 साल और 200 बिलियन डॉलर ने चाइना ने इन्वेस्ट किया है semiconductor की दुनिया में और फिर भी असफल रहे। हम प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में 10 बिलियन डॉलर और एक आने वाले 10 साल में semiconductor की दुनिया में आगे इतने बढ़ेंगे कि हम एक, एक अच्छे नेशन बनेंगे हमारे कैपेबिलिटीज और काबिलियत के कारण।
सर, अंतिम सवाल, क्योंकि आपका स्टाफ भी काफ़ी काफ़ी कह रहा है कि जरा जल्दी बंद वाइंड अप कीजिए। अंतिम सवाल कि इंडिया हब कब तक बन पाएगा, क्योंकि गुजरात में ही एक पहले भी यही एमओयू हुए थे, एमओयू कैंसिल हुए हैं, वही कंपनियां फिर आपके पास आई हैं, कब तक चीज़ें शॉर्ट आउट होंगी, इंडिया कब तक हब बनेगा, गुजरात का क्या रोल रहेगा?
आप मीन्स semiconductor का नहीं, सेमी, <laughs> मैं, मैं स्पष्ट रूप से ये कहना चाहता हूँ कि दु-, गुजरात आज भारत के सभी दे-, प्रदेशों के, से आगे बढ़ चुका है। और मैंने अभी मुख्यमंत्री जी से भी कहा, उनको शाबाश, अ, मैंने कंग्रेचुलेशंस भी किया कि गुजरात एक तरह से एक टेक्टोनिक जंप कर रहा है semiconductor दुनिया में, पूरे सभी स्टेट्स को छोड़कर। तो ये तो एक बहुत बड़ी चीज़ है और मैं सबको मुबारकबाद देता हूं गुजरात सरकार में और गुजरात के वासियों को कि गुजरात, अ, सभी स्टेट को छोड़कर आगे बढ़ रहा है semiconductor की दुनिया में।
धन्यवाद हमारे साथ बातचीत करने के लिए। તો હતા કેન્દ્રીય મંત્રી જે ખૂબ સ્પષ્ટતાથી કહી રહ્યા છે કે ગુજરાત એક ટેકનો જે સ્પેસ છે તેની અંદર આગળ વધી રહ્યું છે અને જે પ્રકારનું સેમિનાર થઈ રહ્યું છે તેનાથી એક અલગ બુસ્ટઅપ દેશને પણ મળશે, ગુજરાતને પણ મળશે. કેમેરામેન ઉમેશ સાથે કિંજલ મિશ્રા, tv9 gandhinagar.